हेलो दोस्तों, welcome back to the channel. मेरा नाम आकाश है और आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ एक न्यू वीडियो। दोस्तों, जो ये बाइक आप देख रहे हो Yamaha R one five V four twenty twenty three model है, मैट ब्लैक कलर। ये बाइक जो है अभी तक ऑफिशियली लॉन्च नहीं हुई है, जो तेरह फरवरी को लॉन्च होने वाली है। लेकिन उससे पहले ही मैं एक इस वीडियो का आपके लिए वॉक अराउंड डिटेल लेकर आ गया हूँ। आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि इसकी फ़ीचर क्या है और इसमें क्या अपडेट दिया है यामा ने। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आप बाइक की लुक्स देख सकते हो। बाइक देखने में कितनी ज़्यादा अच्छी लग रही। ये आर वन फाइव का मैट ब्लैक कलर है, जिसमें यामा ने न्यूली मोडिग्राफी डिज़ाइन दिया है, जो देखने में काफ़ी प्यारी लग रही है। बाइक के फ्रंट लुक काफ़ी ज़्यादा अच्छे लग रहे हैं। बात करें हम इस बाइक में चेंजेस के बारे में, तो यामा ने R one five V four दो हज़ार तेईस के मॉडल में न्यूली डिज़ाइन बॉडी ग्राफिक्स दिए हैं। इस बाइक के अंदर आपको गोल्डन कलर के ग्राफिक्स दिखेंगे और बाइक में गोल्डन कलर के ही अलॉय व्हील्स हैं, जो कि काफ़ी अच्छे लग रहे हैं। बाइक की फ्रंट फेयरिंग के ऊपर गोल्डन कलर की स्ट्रिप है, जो कि देखने में काफ़ी प्यारी लग रही है। बाइक की साइड प्रोफाइल के ऊपर भी आर वन फाइव की गोल्डन कलर की स्ट्रैप पे बैजिंग की गई है। इस बाइक के अंदर यामा ने एलईडी इंडिकेटर नहीं दिए हैं, वही सेम हेलोजन इंडिकेटर हैं, लेकिन यामा ने आर वन फाइव एम के अंदर एलईडी इंडिकेटर दिए हैं और newly design TFT screen display भी दी है। लेकिन R one five V four में आपको एलईडी इंडिकेटर देखने को नहीं मिलेंगे, वही सेम हेलोजन इंडिकेटर देखने को मिलेंगे, सेम डिजिटल मीटर देखने को मिलेगा इस बाइक में आपको, जो कि पहले से ही आता है। लेकिन गोल्डन कलर के अलॉय व्हील्स की वजह से ये बाइक काफ़ी अच्छी लग रही है। बाइक पर जो यामा की वेजिंग है, आर वन फाइव की वेजिंग है, वर्जन फोर पॉइंट टू की वेजिंग है, गोल्डन कलर की दी गई है, जो कि बाइक पे काफ़ी अच्छे से हाईलाइट की गई है और गोल्डन कलर की स्ट्रिप्स भी काफ़ी अच्छी दिख रही है इस बाइक पे। बाकी बाइक की फेयरिंग के ऊपर, डिज़ाइन स्टाइल के ऊपर कोई चेंज नहीं किया गया है। बाइक बिल्कुल वैसी है जैसे पहले ही दिखती थी, लेकिन नए कलर्स और नए ग्राफिक्स की वजह से ओवरऑल लुक्स काफ़ी अच्छा लग रहा है। साथ ही इस बाइक में सबसे बड़ा या मेजर अपडेट ये हुआ है, bike B S six over D two norms को फॉलो करते हुए दी गई है। बात करें इस बाइक के प्राइस में, तो करंटली इसका एक्स शोरूम प्राइस है one lakh one eighty one thousand, लेकिन इस बाइक का प्राइस तीन से चार हज़ार रुपये बढ़ेगा। सो बाइक का प्राइस आपको ex showroom one lakh eighty five thousand के आसपास देखने को मिलेगा। और ये बाइक तेरह फरवरी को ऑफिशियली मार्केट में लॉन्च होने वाली है, जो फरवरी में ही यामा के शोरूम्स में पहुंच जाएगी। अगर आप इंटरेस्टेड हो इस बाइक को परचेज़ करने में, तो आप बाइक की ऑनलाइन बुकिंग कर सकते हो। तेरह फरवरी को इस बाइक की बुकिंग स्टार्ट हो जाएगी, लेकिन आप नियरेस्ट शोरूम पर भी आप विज़िट कर सकते हो, वहाँ पे भी जाके आप बुकिंग करा सकते हो। तो दोस्तों, ये bike R one five version four आपको देखने में कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ। मैं पर्सनली अपने पॉइंट ऑफ व्यू से बताऊँ तो ये बाइक मेरे को देखने में काफ़ी ज़्यादा अच्छी लग रही है। पहले जो इस बाइक का वेरिएंट आता था डार्क नाइट, उससे ये वाला कलर काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है, क्योंकि डार्क नाइट के ग्राफिक्स उतने अच्छे नहीं थे, लेकिन इस वाले वेरिएंट के कलर काफ़ी अच्छे लग रहे हैं। गोल्डन कलर के अलॉय व्हील्स काफ़ी हाईलाइट हो रहे हैं और गोल्डन कलर के ग्राफिक्स भी काफ़ी अच्छा लुक दे रहे हैं। हालांकि इसमें, इस बाइक में आपको आर वन फाइव एम की जैसे इंडिकेटर देखने को नहीं मिलेंगे, टी एफ टी स्क्रीन देखने को नहीं मिलेगी, लेकिन इस बाइक में आपको ट्रैक्शन कंट्रोल सिस्टम मिल जाएगा। वही सेम ट्यूबलेस टायर मिलेंगे आपको, वही सेम 155 सीसी का इंजन है और बाइक की पावर भी सेम 18.4 बी एस है, 40 न्यूटन मीटर का टॉर्क है और 6 स्पीड ट्रांसमिशन है, वही सेम स्लीपर क्लच है और बाइक में डुअल चैनल एबीएस है जो कि पहले भी आता था। तो दोस्तों, यामाहा ने इस बाइक में बेसिकली नए चेंजेस किए हैं ग्राफिक्स के ओनली और न्यू कलर्स के, और साथ ही ये bike B S six O V D two norms को भी फॉलो करती है। सो आपको बाइक कैसे लगी, क्या आप इस बाइक को परचेज़ करना चाहते हैं, ये कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। ये थी मेरी एक छोटी सी इन्फॉर्मेटिव वीडियो। सो अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और भाई वीडियो को शेयर कर देना। जय हिंद, जय भारत।
ये वीडियो मैंने लॉन्चिंग से पहले शूट की थी, बट अभी मैंने अपलोड करी है। कुछ कारण की वजह से ये यूट्यूब ने डिलीट कर दी थी, तो इस।